उत्तर प्रदेश में बुलडोजर चलाने वाले भी अब नहीं बच रहे हैं। उनके सीने पर YOGI सरकार का बुलडोजर चल रहा है, जो मुसलमान के घरों और दुकानों पर बुलडोजर चलाने की कार्रवाई कर रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं National Dastak. उत्तर प्रदेश में एक जिला है मुरादाबाद। मुरादाबाद में एक SDM साहब है, नाम है घनश्याम वर्मा। घनश्याम वर्मा के सीने पर कार्रवाई हुई है, बुलडोजर चल गया है। उत्तर प्रदेश की YOGI आदित्यनाथ सरकार ने घनश्याम वर्मा को सस्पेंड कर दिया है। घनश्याम वर्मा पर आरोप लगा था कि इन्होंने मुसलमान के दुकान पर बुलडोजर चलाने की कार्रवाई की थी। उस जो दुक-, जो पीड़ित दुकानदार है उसकी गलती सिर्फ इतनी थी, दो लाख सड़सठ हजार रुपये का फर्नीचर SDM साहब को उधार पे दे दिया था। और जब वो व्यक्ति अपना पैसा मांगने के लिए SDM साहब के घर पर पहुंचा, SDM साहब ने गुंडई दिखाते हुए कहा कि तुम्हारे घर और दुकान पर मैं बुलडोजर चलवा दूंगा। दुकानदार ने कहा, साहब हमें आप छोड़ दीजिए, आप क्यों ऐसी गलती कर रहे हैं? उसने कहा, मैं कोई गलती नहीं कर रहा हूँ, तुम पैसे मांगने क्यों आए हो? तुम मुसलमान हो, तुम्हारी क्या हैसियत है, तुम मुझसे पैसे मांग सकते हो। लेकिन दोस्तों, कल शाम को खबर आई SDM साहब के ही सीने पर बुलडोजर चल गया है। वे नौकरी से हाथ धो बैठे हैं और अब वे कहीं के नहीं रह गए हैं, भागे भागे फिर रहे हैं, किसी को मुंह नहीं दिखा पा रहे हैं। दैनिक भास्कर ने देखिए दोस्तों खबर ट्वीट किया है। दैनिक भास्कर ने ट्वीट किया है, मुरादाबाद के deputy collector Ghanshyam Verma suspend, SDM रहते दो लाख सड़सठ हजार रुपये का फर्नीचर लिया था, पेमेंट मांगा तो कारोबारी के घर को अवैध बताते हुए बुलडोजर चला दिया। बताइए SDM है। और देखिए लल्लन टॉप ने पहले ही खबर छापी थी। लल्लन टॉप ने पहले ही साफ लिख दिया था कि जो मुरादाबाद के SDM है इन पर कार्रवाई तो होना तय है और इन्हें नौकरी से हाथ धोना पड़ेगा। लल्लन टॉप ने छाप रखा है। उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में एक SDM पर पद का दुरुपयोग करने का आरोप लगा है। यहाँ एक फर्नीचर कारोबारी ने SDM पर खरीदे गए फर्नीचर के पैसे नहीं देने का आरोप लगाया है। व्यापारी का यह भी आरोप है कि पैसे मांगने पर SDM ने उसके घर बुलडोजर भेजकर एक दीवार ही तोड़वा दी। व्यापारी का नाम जाहिद अहमद है और वहीं SDM जिस पर आरोप लगाया गया है उनका नाम घनश्याम वर्मा है और वे बिलारी में SDM के पद पर तैनात हैं। इन्हें लगा कि जाहिद अहमद हैं, मुसलमानों पर बुलडोजर चल रहा है। जिस तरीके से इलाहाबाद में जावेद पंप के घर पर बुलडोजर चलाया गया, SDM साहब को यही लगा कि वे वर्मा हैं और वे बच जाएंगे। हालांकि SDM जो है वो ओबीसी समाज से आते हैं, लेकिन वे कुछ ज़्यादा ही हिंदू और सवर्ण बनने लगे थे। जैसे ही मनुवादी बनने की कोशिश करने लगे, YOGI आदित्यनाथ ने कहा मनुवादी तुम नहीं, मनुवादी मैं हूँ, और इसी के तहत इनके ऊपर कार्रवाई हो गई और इन्हें अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा है। सोचिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश में क्या हो रहा है। आपको ये भी पता होगा कि उत्तर प्रदेश में अगर कोई भी मुसलमान व्यक्ति आरोपी बनाया जाता है तो सबसे पहले जो मेन स्ट्रीम की मीडिया है, गोदी मीडिया, उसे आईएसआईएस से कहीं ना कहीं तार जोड़ देती है, उसे जिहादी बता देती है। अलग अलग अवार्डों से नवाजा जाता है, पुरस्कृत किया जाता है और कहा जाता है मुसलमान है, देशद्रोही है, इसके खिलाफ यूएपीए लगना चाहिए। लेकिन एसडीएम साहब घनश्याम वर्मा को ही लगा था इस बार तो जावेद अहमद के ऊपर वे बुलडोजर चलवा रहे हैं और इस बार वे बच जाएंगे, दो लाख सड़सठ हज़ार रुपये बच जाएंगे। इसके अलावा जो पीड़ित है फर्नीचर व्यापारी, वो इनके पास आएगा और कहेगा कि साहब आप बताइए, मामले को सेटलमेंट कर लीजिए ले दे करके। लेकिन एसडीएम साहब अपने ही चक्रव्यूह में इस बार फंस गए और उन्हें अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा है। देखिए, तमाम लोगों ने खबर छाप रखी है। मुरादाबाद के deputy collector Ghanshyam Verma suspend, furniture के पैसे मांगने पर कारोबारी के मकान पर बुलडोजर चलवाने का आरोप। इस मामले में कमिश्नर के आदेश पर एसडीएम सुरेंद्र सिंह के खिलाफ जांच बैठाई गई थी। शुरुआती जांच में दोषी पाए जाने के बाद शैलेंद्र कुमार सिंह ने एसडीएम को बिलारी के एसडीएम पद से हटा दिया है। एडीएम की जांच रिपोर्ट के मुताबिक जिस फर्नीचर कारोबारी के घर पर एसडीएम ने बुलडोजर चलवाया वो बिलारी नगर पालिका इलाके में आता है। जांच में सामने आया कि बिलारी नगर निगम के अंतर्गत आने वाली जमीन पर बुलडोजर चलाने का अधिकार नहीं है, ये इलाका उनके क्षेत्र से बाहर है। अब आप बताइए, एसडीएम साहब इतने ज़्यादा सत्ता के नशे में चूर थे, लग रहा था कि कोई नेता है, कोई विधायक है, कोई मंत्री या फिर कोई सांसद है जो उनके एरिए में, अधिकार क्षेत्र में इलाका आता ही नहीं, उस इलाके में उन्होंने बुलडोजर भेज दिया और जो पीड़ित दुकानदार है उसके घर पर बुलडोजर चलवा दिया, उसके घर की एक दीवार तक तुड़वा दी। दोस्तों आप कल्पना कीजिए, ये उत्तर प्रदेश में हो रहा है और कार्रवाई होते होते लगभग पंद्रह दिन हो गए। पंद्रह दिन बीत जाने के बाद कार्रवाई हुई, लेकिन ये माना जा रहा है कि देर है पर अंधेर नहीं है। जो भी दोषी है, जो भी आज जिस पर आरोप लगता है, उसके खिलाफ उत्तर प्रदेश में जांच बैठती है और उसके खिलाफ कार्रवाई किया जाता है। इसी की इसी के तहत घनश्याम वर्मा के खिलाफ कार्रवाई की गई है और उन्हें सस्पेंड कर दिया गया है। फिलहाल उनसे कह दिया गया है, आप भैया घर जाइए, अपने बाल बच्चों को खिलाइए पिलाइए, जाइए, गाय भैंस होंगी आपके घर में, उनको आप पानी वगैरह पिलाइए, आपको नौकरी करने की अब ज़रूरत नहीं है। उत्तर प्रदेश की YOGI आदित्यनाथ ने साफ कर दिया है। लेकिन ये जो कार्रवाई हुई है दोस्तों, ये सिर्फ कार्रवाई नहीं है बल्कि एक सबक सिखाया गया है, एक सबक दिया गया है अन्य अधिकारियों को। अगर आप किसी के घर पर जिस पर कोई आरोप नहीं, कोई दोष नहीं है, जो व्यक्ति खुद पीड़ित है, अगर आप लोग उनके घर पर बुलडोजर चलवाने की कार्रवाई इस तरीके से करेंगे तो आपकी नौकरी बचेगी नहीं। जो तमाम अधिकारी हैं, डीएम से लेकर एसडीएम तक, एसडीएम से लेकर एसएचओ तक, दारोगा तक, सब लोग हिले हुए हैं। जब से खबर आई है एसडीएम के खिलाफ कार्रवाई हो चुकी है, वे सस्पेंड हो चुके हैं। आप नौकरी करने आए हैं तो नौकरी कीजिए, जो सच है सच को सच कहना सीखिए। ऐसा नहीं है आप दिन को रात कहें और रात को दिन कहें। अगर आप ऐसा करेंगे तो भारत जो है, अपना देश संविधान चलता है और ऐसा बिल्कुल नहीं होने पाएगा। आपके खिलाफ कार्रवाई होगी, आपको सज़ा तो भुगतना ही पड़ेगा। तमाम लोग हैं जो मांग कर रहे हैं कि एसडीएम खिलाफ केस दर्ज किया जाए और इनसे पूरा हर्जाना वसूला जाए, मुआवजा लिया जाए, दीवार को फिर उसी तरीके से बनवाया जाए।
दोस्तों, आप लोग क्या प्रतिक्रिया है, क्योंकि SDM को हटा दिया गया है और YOGI सरकार में SDM साहब की गुंडई तो नहीं चल पाई है। आप लोग अपनी राय हमें जरूर बताइएगा। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।